हिंदुस्तान के हर एक शेत्र में इसी तरह की परिस्थती बनी है और हर एक शेत्र में भारत सरकार ने OGL के नाम पर Open Journal License की Policy के नाम पर इस तरह से विदेशी सामानों को बेचने की खुली छूब दी है अभी तक हमारे देश में क्या हो रहा था कि जो वस्तूओं का विनिमय है या वस्तूओं का व्यापार है उसमें भारत सरकार ने विदेशी कमपनियों को बुलाना शुरू किया था पिछले साथ-ाथ वर्षों में उदारी करण के नाम पर अमेरिकन और यूरोपियन कमपनिया ये चाहती है कि वस्तूओं के साथ-साथ सेवा के छेत्र में भी हमारा धंदा भारत में बढ़े और सेवा के छेत्र में भारत में अमेरिकन और यूरोपियन कमपनियों का धंदा बढ़ाने के लिए भारत कोई उपर अमेरिकन और यूरोपियन कमपनियों का दबाओ आना शुरू हुआ है और आप जानते हैं कि भारत सरकार के उपर इसी तरह का दबाओ 1994 के साल में आया था जब भारत सरकार ने गेट करार पर हस्ताक्षर किये थे WTO के प्रस्ताओ को स्वीकरती दी थी और उसी समय भारत सरकार के उपर ये दबाओ था कि आपने वस्तूओं के छेतर में तो बाजार को खोल दिया विदेशी कमपनियों के लिए अब सेवा के छेतर में भी बाजार को खोलिये विदेशी कमपनियों के लिए तो भारत सरकार ने क्या किया अमेरिका के इस दबाओ में आकर यूरोप के देशों के दबाओ में आकर अंतर राश्रुय मुद्राकोश और विशु बैंक जैसी कुख्यात संस्थाओं के दबाओ में आकर हिंदुस्तान में एक मलोत्रा कमेटी बनाई और मलोत्रा कमेटी को ये जिम्मेदारी दी गई कि सेवाओं के छेतर में विदेशी कमपनियों को भारत में बुलाने के लिए हम दरवाजा खोलना चाहते हैं अते हैं आप बीमा के छेतर में विदेशी कमपनियों को कैसे बुलाया जाए और कौन से रास्ते से बुलाया जाए उसके लिए रिपोर्ट तैयार करिए मुझे बहुत दुख होता है ये कहकर कि मलोत्रा जैसे व्यक्ति ने हिंदुस्तान में रहते हुए अमरीकी एजेंट की तरह से काम किया इस तेश में और उन्होंने भारत सरकार को ये रास्ता बताने की कोशिश की कि बीमा के छेत्र में कैसे विदेशी कमपनियों को बुलाया जा सकता है उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की वो रिपोर्ट भारत सरकार को सौपी गई उस रिपोर्ट में उन्होंने बताना शुरू किया कि जिस तरह से बीमा के छेत्र में हमारे देश की जो पब्लिक सेक्टर की बड़ी कमपनिया है LIC है, GIC है इनको खतम कराना होगा और इनके इस्थान पर अमेरिकन और यूरोपियन कमपनियों को लाना होगा और उस प्रस्ताव को भारत सरकार ने स्वीकार करके फिर हिंदुस्तान में बीमा के छेत्र में निजी करण का प्रयास प्राइविटाइजेशन का प्रवयास और ग्लोबलाइजेशन का प्रयास शुरू किया आप जानते हैं और इस देश के राजनेतिक घटना करम के बारे में आप गंबीरता से पढ़ते होंगे सोचते होंगे विचारते होंगे हमारे देश की एक सरकार ने इस पर बहुत ही गंबीरता से काम किया कि बीमा के छेत्र में विदेशी कमपनियों को कैसे बुलाया जाए और बीमा के छेत्र में विदेशी पूझी निवेश की छूट कैसे दी जाए और जिस समय भारत सरकार ने ये प्रयाश शुरू किया तो उस समय हमारे देश के वित्यमंत्री हुआ करते थे उनका नाम था चिदंबरम चिदंबरम जैसे लोग जब वित्यमंत्री बनते हैं हिंदुस्तान में तो उनसे यही उम्मीद हो सकती है जो वो करते रहे मैं आपको एक सची घटना बताता हूँ और मुझे बहुत दुख होता है कि किस तरह के लोग इस तेश में वित्यमंत्री बनते हैं एक बार चिदंबरम वित्यमंत्री होते हुए लंदन गए और लंदन में जाकर उन्होंने लंदन के कुछ बड़े-बड़े पूजी पतियों के सामने एक भाशन दिया और उस भाशन में चिदंबरम महोदे ने लंदन के पूजी पतियों को कहा कि आज से कई वर्ष पहले हमने इस्ट इंडिया कमपनी को भारत में बुलाया था और इस्ट इंडिया कमपनी ने हिंदुस्तान को लूटा था और दो सो वर्षों के लिए हिंदुस्तान को गुलाम बनाया था मैं आपको दुबारा निमंत्रन देने के लिए आया हूँ आप हिंदुस्तान में आईए आप हिंदुस्तान में आईए मैंने हिंदुस्तान के सारे दरवाजे खोल दिये हैं आप आईए और पूरे हिंदुस्तान की संपत्ती को लूट कर ले जाईए और इसके लिए आपको बहुत बड़ा इनाम भारत में मिलेगा मुझे शर्म आती है कि ऐसे चिदंबरम नाम के लोग इस तेश में वित्यमंत्री बन सकते हैं और उन्होंने अपनी पूरी की पूरी बफादारी अमेरिकन और यूरोपियन पूजी पतियों के साथ निभाते हुए हिंदुस्तान में विदेशी घीमा कमपनियों को बुलाने का रास्ता बनाने का प्रयास किया और उसका एक बिल तैयार करके उन्होंने संसद में पेश करने के लिए तैयारी की उस समय बहुत अच्छा हुआ कि हिंदुस्तान की जो विपक्षी पार्टियां थी उन्होंने उस विदेख को पारित नहीं होने देने की कसम खाई थी और विपक्षी पार्टियों ने एक जुट होकर उस विद्यक को सरकार के किसी भी ताकत से पारित नहीं होने देंगे ऐसा संकल्प किया नतीजा ये हुआ कि भारत सरकार को विद्यक वापस लेना पड़ा मुझे बहुत खुशी हुई उस दिन और खुशी इस बात की हुई कि हिंदुस्तान की तमाम राजनेतिक पार्टियों ने अपने बहुत सारे अंतर विरोधों को बाजू में रखकर एक राश्ट्री अप्रशन पर समझोता किया और विदेशी बीमा कमपनियों को भारत में रोकने के लिए विद्यक को पारित नहीं होने दिया लेकिन उस से ज़्यादा दुख की बात मुझे आज ये हो रही है कि जिन राजनेतिक पार्टियों ने चिदंबरम के वित्यमंत्री होने के समय में बीमा चेत्र में विदेशी कमपनियों को घुसने नहीं देने का विदेख पारित नहीं होने दिया था आज दुर्भागे से वही राजनेतिक पार्टियां हिंदुस्तान के बीमा चेत्र का विदेशी करण करने की तैयारी कर रही है जिन लोगोंने जिन्दगी भर स्वदेशी का नारा लगाया जिनोंने जिन्दगी भर लोगों को स्वदेशी का नारा लगा कर वोट बटोरा जिन्होंने जिन्दगी भर राश्टरवाद की बात करी जिन्होंने जिन्दगी भर सांस्कृतिक राश्टरवाद का नारा लगाया आज उन्होंने अमरीका के सामने घुटने टेक कर हिंदुस्तान का बीमा छेतर विदेशी कमपनियों को खोलने का फैसला किया है ये चिदंबरम ने जो किया था उससे भी जादा अफसोस का काम अब भारतिय जंता पार्टी की सरकार इस देश में करने जा रही है मैं मानता हूँ कि ये बहुत ही खराब काम इस देश में होने जा रहा है और बाकाइदा क्या किया है इन देश की सरकारों ने कि एक तरफ तो बीजेपी की सरकार है नेशनल डेमोकरेटिक अलाइंस की सरकार है वो भीमा के चेतर में विदेशी कमपनियों को बुलाने की तैयारी कर रही है दूसरी तरफ कॉंग्रेस की पार्टी ने भारत सरकार को पूरी तरह से समर्थन देने का फैसला कर लिया अब आप जरा ध्यान पेगिए कि एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी दूसरी तरफ नेशनल डेमोकरेटिक अलाइंस दोनों ने मिलकर फैसला कर लिया है कि अब वो भीमा के चेतर में विदेशी कमपनियों को लाने के लिए तैयार है इसका माने हिंदुस्तान के दो बड़े राजनेतिक दलों ने पूरे हिंदुस्तान के विदेशी करण का अभियान शुरू कर दिया है और शर्म की बात ये है कि जिनों ने जिन्दगी भर स्वदेशी का नारा लगाया अब वो इस तरह का काम करने के लिए जा रहे है 1977 में इस देश में जन्ता पारटी की सरकार बनी थी उसके प्रधान मंत्री थे श्री मुरार जी भाई देसाई उसके विदेश मंत्री थे श्री अटल विहारी वाजपेई उस सरकार के उद्योग मंत्री थे श्री जॉर्ज फर्नांडीज उस सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्री थे श्री लाल क्रश्न अडवानी और इन लोगों ने 1977 की सरकार में आने के बाद American Company Coca Cola को हिंदुस्तान से भगाया था American Company IBM को हिंदुस्तान से भगाया था American Company ICL को हिंदुस्तान से भगाया था और उस समय इन सबने नारा लगाया था कि जनता पारटी की सरकार हिंदुस्तान का स्वदेशी करण करेगी और हम उसके लिए वचन बद्ध हैं दुर्भाग गया आज हमारे देश का ये है कि उस सरकार के तीनों के तीनों मंत्री आज केंदर सरकार में पहले से जादा उंचे पदों पर बैठे हुए है श्री मान अटल बिहारी वाजपई जो विदेश मंत्री हुआ करते थे आज प्रधान मंत्री है श्री लाल करशन अडवानी जो पहले सूचना और प्रसारन मंत्री हुआ करते थे वो आज ग्रह मंत्री है श्री जॉर्ज फर्नांडीस जो पहले उद्द्योग मंत्री हुआ करते थे आज रक्षा मंत्री है तो मुझे ऐसा लगा कि इन तीनों का प्रमोशन हुआ है और प्रमोशन होने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये हिंदुस्तान का स्वदेशी करण और तेजी के साथ करेंगे जब 1977 की सरकार में ये छोटे मंत्री हुआ करते थे तब इन्होंने अमेरिकन कमपनियों को भगाया था हिंदुस्तान से तो अब ज़्यादा बड़े मंत्री होने के बाद जो ज़्यादा अमेरिकन कमपनियों को भगाएंगे इंदुस्तान से ऐसा मैं सोचता था लेकिन मेरा सोचना गलत साबित हुआ और अफसोस इस बात का है कि अभी यही लोग सबसे पूरी ताकत लगाकर अमेरिकन कमपनियों को भारत में बुलाने का खेल खेल रहे और ये मेरे लिए बहुत अफसोस की बात है और इस अफसोस का जो दूसरा घटना करम है वो ये कि एक तरफ वस्तूओं का बाजार विदेशी कमपनियों के लिए खोला इन्होंने पूरी तरह से आज विदेशी कमपनियों च्छा गई हैं हिंदुस्तान के बाजार में 80,000 करोल रुपई की संपत्ती लूटी जा रही है पिछले 1991 से जब से उदारी करण की नीतियां शुरू हुई है विदेशी माल सस्ता बिकना शुरू हुआ है OGL की पॉलिसी के तहट विदेशी खादे तेल 20 रुपई लीटर का मिलता है हमारे देश का खादे तेल 40 से 45 रुपई मीटर का होता है विदेशी लोहा 7,000 रुपई टन में है स्वदेशी लोहा 14,000 रुपई टन में है हर विदेशी माल सस्ता है, स्वदेशी माल महंगा है क्योंकि विदेशी माल पर टैक्स बहुत कम कर दिये हैं सरकारों ने तो नतीजे ये निकले हैं कि हिंदुस्तान की 40 से 50 प्रतिशत छोटी छोटी फैक्टरियां बंदो गई है हमारे देश की स्मॉल स्किल इंडस्ट्री पर सबसे बुरा असर पड़ा है इस उदारी करण और जागतिक करण की नीतियों का अभी थोड़े दिन पहले मैं गुजराद गया था और एहमदाबाद में मेरी एक जाहिर सभा थी उस सभा को करने के बाद गुजराद प्रदेश सरकार के एक माननिय मंतरी जी से मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि राजी भाई आप बिल्कुल सच बोलते हैं 1991 से जब से विदेशी माल सस्ता बिकना शुरू हुआ गुजराद सरकार ने अभी एक कमीशन बनाया था उस कमीशन ने रिपोर्ट दिया है कि 50 टका गुजराद के छोटे उद्योग बंद हो चुके हैं वापी में 3000 से ज़्यादा फैक्टरियां बंद पड़ी है वापी के इलावा ऐहमदाबाद में 50-55 टका फैक्टरियां बंद हो गई है सौराष्टर में 55-60 टका फैक्टरियां बंद होई है अभी दो दिन पहले मैंने देखा कि महराष्टर के मुक्हिमंतुरी का बयान था कि विदेशी करण के चलते, उधारी करण के चलते इस महराश्र की पचास से साट रका इंडस्ट्रीज बंद हुई है केंदर सरकार खुद मानती है कि जब से विदेशी कमपनियों का माल ज़्यादा बिकना शुरू हुआ हिंदुस्तान के तीन लाख उद्योग पूरे देश में बंद होए है और आठ करोड से ज़्यादा मजदूर बेकार हुए है तो अभी तक तो हमारे देश में उद्योग के चेतर में वस्तूओं के चेतर में विदेशी कमपनिया आई तब हिंदुस्तान के तीन लाख उद्योग बंद हो गए आठ करोड मजदूर बेकार हो गए अब आप जरा कलपना करिए कि अगर बीमा के चेतर में बेंकिंग के चेतर में स्वास्त के चेतर में सिक्षा के चेतर में माने हमारे देश के पूरे के पूरे सर्विस के सेक्टर में अगर विदेशी कमपनिया इसी तरह से गुस्ती चली गई तब इस देश में बेरोजगारी का क्या होगा और तब इस देश में पैसे के बाहर जाने का रेशियो क्या होगा मैं अभी आता था रास्ते में बात कर रहा था इस हिंदुस्तान के भीमा के छेत्र में विदेशी कमपनियों को आने में इसलिए लाला चाहता है कि ये एक ऐसा चेतर है जिसमें ज्यादा पूजी निवेश की जरूरत नहीं ये एक ऐसा चेतर है जिसमें कोई टेकनॉलोजी की जरूरत नहीं ये एक ऐसा चेतर है जिसमें कोई हाई टेक लाने की जरूरत नहीं ये एक ऐसा चेत्र है जिसमें लाकर इंदुस्तान में कोई असेट्स बनाने की जरूरत नहीं ये अकेला एक और एक ऐसा चेत्र है जो बहुत कम पूंजी निवेश से काम शुरू करा सकता है और इसी छेत्र में व्यापार बहुत भयंकर हो सकता है और मुनाफे बहुत भयंकर हो सकते हैं आप तो स्वयम जानते हैं आप L.I.C. में काम करते हैं L.I.C. जब शुरू हुआ 1956 में भारत में तो 5 करोड रुपई की पूझी से ये व्यापार शुरू हुआ था और 5 करोड की पूझी निवेश करके भारत सरकार ने जो Life Insurance Corporation बनाया आज उसमें हिंदुस्तान के लोगों ने अपना विश्वास प्रदर्शित करके 1,25,000 करोड रुपई की पूझी जमा की हुई है इस बात का अर्थ जरा गहराई से समझिए कि जो व्यापार हमारे देश में 5 करोड रुपई से शुरू हुआ माने 5 करोड रुपई के इनीशियल पेड़ अप कैपिटल पर L.I.C. का काम शुरू हुआ और आज उस L.I.C. के पास फंड्स के रूप में हिंदुस्तान के लोगों ने अपना विश्वास प्रदर्शित करते हुए एक लाख पचीस हजार करोड रुपई दे रखता है जो आपके पास जमा है इसका अर्थ ये है कि हिंदुस्तान के लोगों के मन में बचट करने की बड़ी भारी मन में संकल्प शक्ती है ये इस बात का प्रमार है कि हिंदुस्तानी आदमी बचट करता है और अपने किये गए खून पसीने की कमाई के बचट को आपके पास रखता है और आप भी क्या करते हैं क्योंकि आप इस राश्रके लिए बने है और ये राश्र आपका है आप इस राश्रके है तो आपके पास जो इस तरह की बचट आती है वो आप हिंदुस्तान के ही विकास के काम में लगाते है मैं देख रहा था कि इसी L.I.C. ने हिंदुस्तान के विकास के काम में विद्युत के छेतर में 10,000 करोड रुपय का निवेश किया है और इसी तरह से पानी के छेतर में माने हिंदुस्तान के लोगوں को पीने का पानी उपलब दो हो उसके लिए 10,12,000 करोड रुपय का पूंजी निवेश ग्रह के लिए हाउसिंग के काम के लिए मैं कुल मिलाकर देख रहा था कि हिंदुस्तान की सामाजिक सेवाओं को बढ़ाने के लिए LIC ने लगबग 25 से 30 हजार करोड रुपए का इंवेस्टमेंट अभी तक किया माने लोगों की कुल जमा पूजी आपके पास सवा लाक करोड है और वही जो पूजी लोग जमा करते हैं उसी मैंसे आपने अब तक लगबग 30 हजार करोड रुपए का इंवेस्टमेंट किया है जो देश के लोगों को सुविधाएं देने के लिए है उनको बिजली की सुविधाय देने के लिए पानी की सुविधाय देने के लिए इसका माने ये है कि LIC जैसे ही कमपनिया या GIC जैसी कमपनिया या सर्विस सेक्टर की हिंदुस्तानी कमपनिया इसी देश के विकास के काम में अपना पैसा लगाती है और मैंने ये भी जाना और मुझे बहुत खुशी हुई कि आप जितना मुनाफ़ कमाते हैं उसमें से सिर्फ 5 प्रतिशत भारत सरकार को जाता है 95 प्रतिशत मुनाफ़ आपके जो पॉलिसी धारक है उनी में बट जाता है तो जो कमपनिया 95 प्रतिशत अपने मुनाफ़ का पूजी धारकों में बटवारा करती हो ऐसी कमपनियों के छेतर में अगर विदेशियों को गुसाया जाएगा तो आप सोचिए कि क्या होगा इस देश का जो मुझे सबसे बड़ी चिंता होती है कि बीमा के चेतर में अगर विदेशी कमपनियों को गुसाया भारत सरकार ने तो हमारे देश की जनता की ये खून पसीने की कमाई की जो पूजी है जिसको हम डॉमेस्टिक सेविंग्स कहते है ये डॉमेस्टिक सेविंग्स हिंदुस्तान के लोगों की जो आपके पास रखी हुई है दुर्भागे से ये सारी की सारी डॉमेस्टिक सेविंग्स अगर विदेशीों के हाथ में चली गई तब हिंदुस्तान के विकास के लिए पैसा कहां से आएगा आप जानते हैं कि दुनिया के जिन देशों ने भी सच्चा विकास किया है वो अपने देश की घरेलू बचत को ध्यान में रख कर किया है आप दुनिया के किसी भी विकसित देश का उधारन लीजिए जैसे चीन का उधारन लीजिए चीन ने आज तक 50 साल में जितनी भी तरक्की की है उस तरक्की में सबसे बड़ा योगदान चीन के लोगों के घरेलू बचत का रहा है डॉमेस्टिक सेविंग्स का रहा है आज दुनिया में अगर कोई एक और एक देश ऐसा है जहां पर डॉमेस्टिक सेविंग्स सबसे ज़ादा है तो उसका नाम है चीन चीन का एक साल का जो सारा का सारा जीडीपी होता है जो ग्रॉस डॉमेस्टिक प्रॉड़क्ट का सारा का सारा उनका वैल्यू होता है उसका 36% वहां सेविंग्स होती है तो चूकि उन्होंने अपने जो उत्पादन हो रहा है पूरे राश्ट्रमे चीन के वहां की उत्पादन के 36 तका तक के इस तर तक उन्होंने घरेलू बचत बनाई है और उस बचत ने चीन का विकास करने में महतुपूर भूमी का निभाई है तो हम हिंदुस्तानी लोगों को ये बात गंबीरता से समझनी चाहिए कि कल को हमें भी अगर स्वावलंबी विकास करना हो स्वदेशी आधारित विकास करना हो तो यही घरेलू बचत है जो हमारे देश के काम में आ सकती है कोई विदेशी कमपनी हमारा विकास करने के लिए नहीं आ सकती हम हमारी पूजी से ही अपने देश का विकास कर सकते हैं आप जान लीजिए दुनिया भर का नियम है कि आपका घर बनाने के लिए कोई विदेशी नहीं आएगा आपको अपना घर बनाना है तो अपने अभिक्रम से अपनी ताकत से बनाना होगा ये विदेशी कमपनिया जो आएंगी वो भारत का विकास करने के लिए नहीं आएंगी ये विदेशी कमपनिया आएंगी वो भारत से संपत्ती लूट कर ले जाने के लिए आएंगी वो भारत का विकास करने नहीं आएंगे वो अपना विकास करने के लिए इस तेश में आएंगे और उनको दिखाई दे रहा है कि ये बीमा का छेत्र इतना लाब देने वाला छेत्र है कि बहुत कम पूझी निवेश पर इसमें इतना भयंकर मुनाफ़ा हो सकता है आज LIC का कुल मुनाफ़ा साल का 30-35,000 करोल रुपए के आस पास है तो अमेरिकन कमपनियों को ये दिखाई दे रहा है कि 5 करोल रुपए के पूझी निवेश से LIC नाम की कमपनी हिंदुस्तान में 40 साल के अंदर अगर 30-35,000 करोल रुपए का कुल मुनाफ़ा कमा सकती है कुल आए अपनी दिखा सकती है तो अमेरिकन कमपनिया इस शेत्र में अगर गुस गई तो कितने हजार करोल रुपए का मुनाफ़ा उनको हो सकता है इस द्रश्टी से अमेरिकन और यूरोपियन कमपनिया हिंदुस्तान में गुसना चाहती है और दुख मुझे इस बात का है कि हमारे ही देश के नेता उनको इस काम में मदद कर रहे है और हिंदुस्तान में गुसाने के लिए रास्ता बनाने जा रहे हैं और संसद में एक ऐसा विदेयक लेने जा रहे है जो विदेयक के आधार पर हिंदुस्तान में विदेशी बीमा कमपनियों के लिए रास्ता खुलेगा और विदेशी लूट का एक नया अध्या इस देश में और बड़े पहमाने पर शुरू हो जाएगा इसलिए ये गंबीर बात है हम सब को सोचने के लिए और मुझे ये लगता है कि आज हमने अगर पूरी ताकत लगा कर इस तरह की चीज़ों को नहीं रोका तो कल जानते हैं क्या होगा आज वो वीमा के छेतर में घुस रहे हैं शेयर बजार में तो गुसी चुके हैं विदेशी अब सेवा के छेतर में घुसने की तैयारी है वस्तूओं के छेतर में सरकार उनको गुसा ही रही है और मुझे जो दुख होता है ये बाजानते हुए कि अगर ये सारे के सारे चत्र विदेशियों के हाथ में ही चले जाएंगे तो हम हिंदुस्तानियों को फिर क्या करने के लिए बचेगा ये हम सब के लिए एक गंभीर प्रशन है और ये हमारे अस्तित्त से जुड़ा हुआ प्रशन है ये हमारे हिंदुस्तान के अस्तित्त से जुड़ा हुआ प्रशन है राश्ट्रकी अस्मिता के साथ जुड़ा हुआ सवाल है राश्ट्रकी आर्थिक आजादी के साथ जुड़ा हुआ सवाल है राश्ट्रकी संप्रवता के साथ जुड़ा हुआ सवाल है मैं बहुत बार इन नेताओं से मिलता रहता हूँ और कभी कभी मैं इन से पूछता हूँ कि आप जब कुरसी पर नहीं होते हैं तब बड़ी बड़ी बातें करते हैं और कुरसी पर बैठते ही आपकी हवा क्यों निकल जाती है आप ये उल्टे काम करना क्यों शुरू करते हैं तो अकसर ये नेता आप मुझे को क्या जवाब देते हैं वो कहते राजी बाई आप तो जानते ही है कि पुरानी सरकारों ने बहुत सारे समझौते कर रखे हैं 1994 की सरकार ने गैट करार का समझौता कर दिया अब हमारी मजबूरी ये है कि हमें वही समझोता हिंदुस्तान में आगे बढ़ाना है और मैं पिर उनको एक सवाल और पूछता हूँ कि अच्छा अगर यही बात है कि पुरानी सरकार में एक समझोता किया जिसका नाम गैट करार का समझोता या डंकल प्रस्ताओ या डबलू टियो का एग्रिमेंग और हम मानते हैं कि वो गलत समझोता था और आप भी उसी गलत समझोते को आगे बढ़ा रहे हो तो आप में और पुरानी सरकार में फरक्या क्या हम आपको इसलिए लेकर आये थे वोट देकर कि आप भी वही गलती करना जो पुरानी सरकार कर रही थी पुरानी सरकार ने अगर हिंदुस्तान को खड़े में फेका तो आप उसको खड़े से निकाल के खाई में फेकना चाहते हो हम एक सरकार लाते हैं वो गलतिया करती है उसको हटाते हैं दूसरी सरकार लाते हैं अब दूसरी सरकार भी वही गल्ती करें जो पुरानी सरकार करती है तो ये सरकार बदलने का नाटक क्यों करते हो तुम सब मिलकर एक ही खांदान क्यों नहीं बना लेते हिंदुस्तान के लोगों को क्यों बेवकूफ बनाते हो कि हम अलग खांदान के हैं हम अलग खांदान के हैं हमारा चुनाओ चिन हाथ का पंजा, हमारा चुनाओ चिन कमल का पूल ये सब एक कर दो जब पुरानी सरकार की नीतियों को ही तुम्हें चलाना है और नई सरकार को ही नई नीति बनाना ही नहीं चाहती तो हम तो मानते हैं कि जनता के लिए तो ये सब खांदा नेकी है इसमें कोई फरक नहीं है और अगर आपकी नीतियों में फरक नहीं है तो जब आप वोट मांगने जाते हो तो क्यों बोलते हो फलानी पार्टी बेकार है, मेरी पार्टी बहुत अच्छी है कहो के हम सब पार्टी वाले एक ही थाली के चट्टे बढ़ते हैं जो वो करते हैं वो हम करने वाले हैं अब आपकी हिम्मत हो तो वोट दीजे वरना मत दीजे और अगर इस इमानदारी से वोट मांगोगे तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि अभी तक तो हिंदुस्तान की 50 टका जनता ही वोट देने जाती है फिर शायद 5 टका जनता भी वोट देने नहीं जाएगी लेकिन ये ऐसा नहीं करते ये जब चुनाओ लड़ते हैं तो बड़े बड़े वाइदे करते हैं आपसे और बड़े बड़े सपने दिखाते हैं आपको और ऐसे ऐसे मुद्दे उठाते हैं जिनका मुझसे और आपसे कुछ लेना देना नहीं पिछला चुनाओ हुआ उसमें मुद्दा उठाया इस्थिरता का पिछला चुना हुआ उसमें मुद्धा उठाया गुड गवर्मेंस का मेरे लिए गुड गवर्मेंस का मतलब क्या मेरे लिए गुड गवर्मेंस का मतलब ये है कि पुरानी सरकार की की हुई गलतियों को नई सरकार नहीं करेगी वही मेरे लिए good governance है अगर पुरानी सरकार ने विदेशी कमपनियों को बुला कर हिंदुस्तान के बाजार को खोला हिंदुस्तान के तीन लाख उद्योग उसमें बंदो गए आठ करोड मजदूर बेकार हो गए तो good governance का मतलब क्या होगा कि नई सरकार आएगी लाख और कराएंगे तो यह good governance हुआ के bad governance हुआ और मुझे तो यही समझ में नहीं आता कि वो तेरे महीने सरकार चली और गिर गई तो दुनिया भर में स्थिर्था का नारा लगा दिया अब तुमारे पास स्थिर मेजोरिटी आ गई तो तुम तेरे महीने की सरकार ने जितनी विदेशी कमपनियों को बुलाया उससे और ज़्यादा आप बुलाना चाहते हो तो इस्थिर्था किस के लिए जनता के लिए कि तुमारी कुरसी के लिए तो इस्थिर्था का नारा या good governance का नारा जनता के लिए नहीं है इस्थिर्था का नारा और good governance का नारा उनकी अपनी जो कुरीतियां है जो उन्होंने गलत नीतियां बना रखी है उन्हीं को लगाता रागे बढ़ाने के लिए है इसका अर्थ बिलकुल साफ है इसका अर्थ ये साफ है कि जब हिंदुस्तान की दो राजनेतिक पार्टियों से तो आप कोई उम्मीद नहीं कर सकते कि वो इस राश्ट्र के हित में कुछ करेंगे उन्होंने तो गटजोड कर लिया है और गटजोड ऐसे विचित्र तरीके से किया है कि अभी थोड़े दिन पहले फिक्की का एक सम्मेलन हुआ था दिनली में उस सम्मेलन में हमारे माननिय प्रधानमंत्री गए और भाशन दे कर आए कि मैं उदारी करण की गती को और तेज करने वाला हूँ दूसरे दिन मैंने देखा कि श्रीमती सोनिया गांदी भी पहुँच गई वहाँ भाशन देने और उन्होंने कहा कि भारत सरकार जब उदारी करण की गती को तेज करेगी तो हम पूरा समर्थन सरकार को देने वाले हैं तो इसका माने अंदर खाने में दोनों की दोस्ती है बाहर खाने में जगडा है आपको दिखाने के लिए जगडा है मुझको दिखाने के लिए जगडा है अंदर यंदर कोई जगडा नहीं है समझोता कर रखा है कि तुमने जितना देश बेचा उससे ज़्यादा हम बेचेंगे तुमने जितनी चैंपियंशिप मारी है उससे ज़्यादा हम मारेंगे तुमने हमको समर्थन दिया था हम तुमको समर्थन देंगे इस तरह के गटजोड की राजनीत अब शुरू हुई है और मुश्किल ये है कि जब इस तरह की राजनीत देश में चलती है और इस तरह के विदेयक लाने जब शुरू हो जाते हैं संसद में तो आप जानते हैं कि एक नया तरीका और आया है कहते हैं इस देश में प्रजातंत्र चलता है लेकिन आप जानते हैं कि डिक्टेटर्शिप भयंकर पहमाने पर चल रही है इस देश में कैसी डिक्टेटर्शिप चल रही है मैं व्यक्तिरत रूप से जानता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी में ऐसे कई MP है जो भीमा छेतर के निजी करण के पूरी तरह से विरोधी है बारती अजंता पार्टी में ऐसे कुछ MP है जो भीमा छेतर के विदेशी करण और निजी करण के पूरी ताकत के साथ विरोधी है और आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूँ लेकिन क्या होगा मैं आपको आज बताता हूँ कि जो लोग विरोधी हैं भीमा छेतर में विदेशी कमपनियों को बुलाने के उनको विप जारी किया जाएगा एक तरफ बिल लाया जाएगा दूसरी तरफ पार्टियों की तरफ से विप जारी किया जाएगा और विप जारी करके सांसदों को ये बताया जाएगा कि जो सरकार चाहती है वैसा वोट डालो अगर तुमने सरकार के कहने पर वोट नहीं डाला तुमको पार्टी से निकाल दिया जाएगा और आजकल के MPs इतने कमजोर हो गए है कि उनको पार्टी छोड़ना मनजूर नहीं है बहले ही देश खड़े में चला जाए वो बाचीत में कई बार मुझे कहते है मैं कई MPs से मिल चुका हूँ 250 से जादा MPs से में पिछले तीन वर्षों में मिला हूँ और मैंने हर एक से ये पूछा कि आप क्या मानते हैं विदेशी कमपनियों को जादा आना चाहिए दिमा के चेतर बे आना चाहिए बेंकिंग बे आना चाहिए वो कहते हैं नहीं आना चाहिए तो मैंने जब उनसे पूछा कि अच्छा इमानदारी से ये बताना ये बिल आएगा तब तुम क्या करने वाले हो तो नहीं नहीं का राजी भाई हम तो कुछ नहीं कर सकते विप आएगा और जो विप कहेगा वही हमें तो करना पड़ेगा तो मैंने का आप फिर इमानदारी से ये बताओ कि जब आप वोट मांगने आते हो मेरे पास तो आप बोलते हो कि हम आपके प्रतनिदी बनेंगे इसलिए आप हमको वोट दीजिए तो आप मेरे प्रतनिदी बनकर वोट लेकर संसद में जाकर बैठते हो और काम पार्टी का करते हो प्रतनिदी मेरे बने हुए हो काम पार्टी का करते हो तो तुमसे जैसा बेवकूफी वाला है आदमी कौन है? मुझसे वोट मांगा मैंने तुमको वोट दिया छे साथ लाग की आबादी का आप रिजर्व रिप्रिजन्टेशन करते हैं तो आपकी जिम्मेदारी वोट वोटर के प्रती है या एक पार्टी के अध्यक्ष के प्रती है आप बताइए और अगर आप एमानदारी से ये कहते हैं कि हमारी प्रतिबदता पार्टी के प्रती है तो फिर आप ये क्यों कहते हैं कि हम आपके प्रतिन्दी है आप मेरे प्रतिन्दी कहा है आप तो प्रतिन्दी है और दुर्भा के हम सब का ये है कि ये सारे के सारे MPs जब संसद में जाकर बैठते हैं इनको जतनी पगार मिलती है वो जनता के प्रतिनिरी के रूप में मिलती है इनको जतनी सुविधाय मिलती है वो जनता के प्रतिनिरी के रूप में मिलती है इनको जतनी और दूसरी तरह की सेवाय मिलती है वो जनता के प्रतिनिरी के रूप में मिलती है लेकिन काम ये जनता के प्रतिनिदी के रूप में नहीं करते दुर्भागे मुझे ये कहना पड़ता है कि ये सब सांसद पार्टियों के बंधुआ मजदूर हो गए बॉंडिड लेवर होता है न वो मालिक की इक्षा के अलावा कुछ नहीं कर सकता वैसे ही बॉंडिड लेवर हमारे ये सब सांसद हो गए एक तरफ मानते हैं सिद्धान्त रूप में कि आपकी बात बराबर है लेकिन संसद के अंदर जब उसके विरुद वोट डालने की बात आती है तो वो कहते हैं कि ये हमारी चमता के बाहर है क्योंकि पार्टी का विप जारी हो गया आप जान लीजिए ये पार्टीों ने विप जारी करने की जो परंपरा बनाई है ये हिंदुस्तान को डिक्टेटरशिप की तरफ ले जाने की निशानी है हिंदुस्तान को हिटलर शाही की तरफ ले जाने की निशानी है ये हिटलर शाही यही होती है जहां कोई अपने मन की बात नहीं कह सकता एक नेता सोचता है, एक अध्यक्च सोचता है एक आदमी समझोता करता है और बाकी सब को मजबूर किया जाता है कि तुम उसको मानो और उसका पालन करो वैसे हिटलर शाही की तरफ ये देश बढ़ रहा है जैसे जैसे विदेशी पूंजी निवेश बढ़ रहा है जैसे जैसे विदेशी कमपनियों का प्रवेश बढ़ रहा है वैसे वैसे हिंदुस्तान अब हिटलर शाही की तरफ बढ़ रहा है प्रजातांत्रिक देश न रहे कर अब ये एक डिक्टेटरशिप वाला देश हो गया है अब ऐसी परिस्थिती में हमारे सामने चुनाउती है और ये हमारे सामने जिम्मेदारी भी है कि हम इस लड़ाई को कैसे लड़ें तो मेरा आपसे एक निवेदन है कि इस लड़ाई को लडने के दो रास्ते हमारे सामने है एक रास्ता तो ये है कि ये लड़ाई आपके अकेले की लड़ाई नहीं है ये पूरे भारत की असमिता की लड़ाई है क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ कि बीमा के छेतर में सेवा के छेतर में बीमा के छेतर में बैंकिंग के छेतर में इस सारे के सारे छेतर में विदेशी पूजी का आना हिंदुस्तान की असमिता का चला जाना ये सीधा सीधा उससे जुड़ा हुआ और आप जानते हैं हमारे देश में एक अमेरिकन राजजूत हुआ करते थे उनका नाम था फ्रेंक विजनर आज तो वो चलेगा यहां से अब दूसरे एक अमेरिकन राजजूत हैं लेकिन फ्रेंक विजनर ने 1994 के साल में एक बड़ी गंबीर बात कही थी वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और उस एक बात को सुनकर आप कलपना करिए कि अमेरिका की योजना क्या है फ्रेंक विजनर ने 1994 के साल में दिल्ली में एक सभा में ये बोला कि अमेरिका की पूझी निवेश करने वाली जो बीमा की कमपनिया है बने अमेरिका के सर्विस सेक्टर की जो कमपनिया है वो जिस दिन भारत में घुज जाएंगी उस दिन अमेरिकान पूझी पतियों का सारा प्रभुत्तु हिंदुस्तान पर चाह जाएगा और उसने ये बात बहुत इस पश्टता से कही के अमेरिकन भीमा कमपनिया वो चाहें LIC में हो, Life Insurance में हो या Journal Insurance में हो अमेरिका की भीमा कमपनिया अमेरिकन पूझी वाद का और अमेरिकन सामरा जवाद का जढडा उठाने वाली कमपनिया है आप ज़रा गोर करिये फ्रेंक विजनर के शब्दों को उसने कहा कि अमेरिका की बीमा कमपनिया अमेरिकन सामरा जवाद का जंडा लेकर चलने वाली कमपनिया है और जिस देश में अमेरिका की बीमा कमपनिया या सेवा छेतर की कमपनिया जम जाती है उनी देशों में अमेरिकन सामरा जवाद का जंडा गल जाता इसका माने क्या हो रहा है अब अमेरिकन सामराजवाद का जंडा गालने के लिए हिंदुस्तान की जमीन को खोला जा रहा है इसलिए ये मैंने कहा आपसे कि ये आपकी अकेले की लडाई नहीं है ये संपूर भारत की असमिता की लडाई है हमारी आर्थिक आजादी को बचाने की लडाई है हमारी राष्ट्रिय संप्रभुता को बचाने की लडाई है और अगर ये लडाई हिंदुस्तान की असमिता की लडाई है तो ये आपकी अकेले की नहीं हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों की प्रजाकी जिम्मेदारी है कि वो इस छेत्र को बचाने के लिए पूरी ताकत से संगर्श करें जिन लोगों ने हमारे LIC या GIC में पूझी निवेश किया है आपकी पॉलिसीज घरीदी है जिन लोगों ने एक लाख पचीस जार करोड रुपए का इंवेस्टमेंट किया है एक तरह से आपके सेक्टर में उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो इस छेत्र को बचाने के लिए संगर्श करें तो मुझे ऐसा लगता है कि अब हमें रणनीती दो तरह की बनानी होगी एक तो रणनीती ये बनानी होगी कि व्यापक समाज के हिस्से को कैसे इस आंदोलन में जोडा जाए हम अकेले इस आंदोलन को नहीं लडेंगे अगर आप अकेले लड़ेंगे तो मुश्किल में फसेंगे आपको बाकी सब लोगों को साथ लेकर ये आंदोलन में चलना होगा बीमा के छेतर के लोगों को शामिल कराना होगा बेंकों के छेतर के लोगों को शामिल कराना होगा सिक्षा चेत्र के लोगों को इसमें शामिल करना होगा व्यापार चेत्र के लोगों को इसमें शामिल करना होगा गरीब किसान को इसमें बुलाना होगा गरीब मजदूर को इसमें शामिल कराना होगा हिंदुस्तान के करोणों करोणों के समाज का प्रतिनिद्ट तो इस आंदोलन में अगर होगा तो निश्यत रूप से हम ये काम कर सकेंगे और मैं इस खातरी के साथ इस विश्वास के साथ कह सकता हूं कि हम इसको जीतेंगे एक दूसरा काम हम और कर सकते हैं और वो काम हमारे आजादी बचाओ आंदोलन ने अपने हाथ में उठाया इस पूरी लड़ाई में हम आपके साथ कंदे से कंदा मिलाकर लगने के लिए तयारएं राजी जी आप आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है राजी जी आप आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है एक तो हम अपनी तरफ से आपको वाइदा करते हैं कि पूरी तरह से कंदे से कंदा मिलाकर इस लड़ाई में हम आपके साथ है तो आप पूछेंगे हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं आप जो आंदोलन कर रहे हैं और मुझे जानकारी है और बहुत खुशी है कि आप लोगों ने बीमा चेत्र के करमचारियों ने एक स्वाक्षरी मुहिम चलाया था हस्ताक्षर लेने का मुहिम चलाया था और मुझे बहुत खुशी है कि डेल करोड से जादा हस्ताक्षर पूरे हिंदुस्तान से एकट्टे होकर संसद में बेजे गए इसके लिए मैं आप सबको अबिनंदन देना चाहता हूँ जिस तरह का आपने हस्ताक्षर अभियान शुरू किया वैसा ही एक हस्ताक्षर अभियान हम आजादी बचाओ आंदोलन की तरफ से चला रहा है आपका जो हस्ताक्षर अभियान था उसमें बीमा के छेत्र को बचाने की बात कही गई है हम लोगों ने भी इसी तरह का हस्ताक्षर अभियान शुरू किया है और संपूर्ण हिंदुस्तान के सभी छेत्रों को बचाने की बात हम उसमें कर रहे हैं हिंदुस्तान के 35 लाख लोगों से हम स्वाक्षरी अभी तक ले चुके हैं 65 लाख से हम और लेने वाले हैं जिस दिन हमको 65 लाग और लोगों की स्वाक्षरी मिलेगी, हस्ताक्षर मिलेंगे तो एक करोड़ लोगों के हस्ताक्षर लेकर हम भी यही करने वाले हैं जो आपने किया आपके डेल करोड़ हस्ताक्षर में भारत सरकार पर काफी दवाओ बनाया है और संसद के ऊपर बहुत दवाओ बनाया है जिस दिन वो हस्ताक्षर सोफे गए थे, मैं उस दिन दिल्ली में था ट्रक में भर भर के जब वो हस्ताक्षर संसद के गेट पर ले जाकर रखे गए तो बहुत सारे संसदों के होश उड़ गए जो विदेशी कमपनियों का समर्थन करते हैं और उन्होंने ये बोलना शुरू कर दिया कि अब स्वदेशी वालों की बात ताकत ले रही है उनकी ताकत अब धीरे दीरे बड़ रही है तो उस हस्ताक्षर अभियान ने एक जोरदार अभियान चलाया और दबाव बनाया अब उसी दबाव को और गहरा करने के लिए हम लोगों ने एक करोड का हस्ताक्षर लेकर एक अभियान शुरू किया है और बहुत जल्दी हम सरकार को देंगे हमारी बात बिलकुल दो टूक है सीधी सीधी है कि ये भीमा के छेत्र में ही नहीं पूरे सेवा के छेत्र में जो निजी करन और विदेशी करन की बात है वस्तूओं के छेत्र में जो विदेशी करन निजी करन की बात है वो सबकी सब एक साथ हिंदुस्तान में रद की जानी चाहिए जिन नीतियों को संसद में बनाया है पिछले साथ आठ वर्षों में संसद उन नीतियों को वापस ले ये हिंदुस्तान के एक करोड लोगों का जनादेश है हम ये भाशा बोलने वाले हैं जो लोग अपना हस्ताक्षर दे रहे हैं, स्वाक्षरी दे रहे हैं, वो सरकार को जनादेश दे रहे हैं, क्योंकि हम सरकार के मालिक हैं, सरकार हमारी नौकर है, हमारे दिये गए वोट पर सरकार बनती है, माने हम मालिक हैं, सरकार नौकर है, तो नौकर बिना मालिक की अनुमत के बिना काम करता है तो कान पकड़के ऐसे नौकर को बाहर निकाल दिया जाता है आप जानते हैं तो वो एक करोड लोगों के हस्ताक्षर लेकर हम संसद में जाएंगे सरकार को समझाएंगे सरकार में हमारी बात समझी तो बहुत अच्छा नहीं समझी तो वो एक करोड लोगो सरकार सम्विधान विरोधी कानून भी नहीं बना सकती दुर्भागिसे सेवा के छेतर में जो विदेशी कमपनियों को बुलाने के कानून है ये सब सम्विधान विरोधी हैं और हमारे राष्ट विरोधी हैं हम सुप्रीम कोट में ये सिद्ध करेंगे और सुप्रीम कोट की म आती तो एक आखरी हतियार हमारे पास बचेगा और वो होगा संपूर बगावत का और पूरी की पूरी क्रांती का तब शायद इस देश में व्यवस्था परिवर्दन की बात करनी पड़ेगा और उसके लिए रास्ते क्या होंगे एक तरफ तो हिंदुस्तान के लोगों में ज के आने से क्या नुकसान होगा पूजी के छेतर में विदेशियों के आने से क्या नुकसान होगा करोड़ों लोगों को ये बात जब समझ में आईगी तो वो आपके साथ इस लड़ाई में जड़ते जाएंगे और वो काम पिछले आठ वर्षों से हम बहुत खूप सूरती क साथ कर रहे हैं, आजादी बचाओ अंदोलन और हमारे साथ ऐसे सत्तर संगटन हैं देश में, वो गाउं गाउं जा रहे हैं लोगों को इस बात के लिए तैयार कर रहे हैं, और जिस दिन करोडों की संख्या में लोगों को ये बात समझ में आएगी, तो कोई समझोता दुनिया का टिकेगा नहीं, कोई डबलू टियो हिंदुस्तान में रहेगा नहीं कोई आयमेफ और वर्ड देंक की नीतिया इस देश में चलेगी नहीं क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ, कि कोई भी समझोता हो, हमेशा इर्रिवर्सिबल नहीं होता, कोई भी समझोता हो, वो रिवर्सिबल होता है कई बार समझोते होते हैं दुनिया में और वो रद किये जाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, कि 94 के साल में जो गैट करार का समझोता हो गया है वो इतना ताकतवर है कि रद ही ना हो सके मैं आपको अभी बोल कर जा रहा हूं कि बहुत ज़्यादा दिन नहीं अगले दो-तीन साल के अंदर ये WTO ही खलास होने जा रहा है और ये WTO के सारे समझोते रद होने जा रहा है क्योंकि दुनिया भर के देशों में ये हंगा पुछ रहे है दूसरे बाजू में हजारों लोग दुनिया भर के पुछ रहे है उसमें आजदी बचाओ अंदोलन के प्रत्निदी भी जा रहा है कल सियेटल या आज रात को रवाना हो रहा है वो दिल्ली से तो ये दुनिया बर के लोगों में अब ये चर्चा शुरू हो है मजदूर किसान गरीब आदमी जो भुकमरी का शिकार है जिसको दो जून खाने को रोटी नहीं मिलती है साधरन किसम का व्यक्ति है वो जान गया है कि इन विदेशी कंपोनियों से उनका कोई भला नहीं हो सकता अगर उसका भला होगा तो अपने देश के लोगों के द्वारा होगा अपनी पूजी के द्वारा होगा अपनी अविक्रम के द्वारा होगा अपनी संस्कृति और सब्विता के द्वारा होगा तो एक बाजू में सरकारी लड़ाई लड़नी है, सरकार के स्थर पर, दूसरे बाजू में जनता को मॉबिलाईज करना है, और तीसरे बाजू में दुनिया भर के लोगों को मॉबिलाईज करना है, जो WTO के खिलाफ है, जो World Bank के खिलाफ है, जो IMF के खिलाफ है, तीन स्थर की लड़ाई लड़ते हैं तो संकल्प करते हैं बिना संकल्प के दुनिया में कोई लड़ाई जीती नहीं जाती अधूरे संकल्पों से लड़ी गई कोई भी लड़ाई दुनिया में कभी सफल नहीं हुई है लेकिन छोटे छोटे संकल्पों से जब लोगों ने काम शुरू किये हैं तो बड़े बड़े काम उसमें हो गए हैं इंदोस्तान में दुनिया भर के इतिहास का अगर आप अध्यान करें और आप पाएंगे कि जिन जिन देशों में करांतियां हुई हैं वो संकल्प लेने वाले लोगों के कमिक्मेंट के कारण हुई हैं अगर हम भी ऐसा कोई संकल्प करेंगे अपने राश्टर के लिए अपने लिए अपने सबिता के लिए अपने समाज के लिए अपने लोगों के लिए तो जरूर हम उस संकल्ब को धारण करके उस लड़ाई को जीत सकते हैं तो मैं आपसे एक निवेदन करने आया कि ये लड़ाई अमेरिकन पूजी वाद के खिलाफ है ये लड़ाई अमेरिकन सामराजवाद के खिलाफ है ये लड़ाई यूरोपियन पूजीवाद और यूरोपियन सामराजवाद के खिलाफ है ये लड़ाई विदेशी कमपनियों के सामराजवाद के खिलाफ है तो इस लड़ाई में अगर हम सब लोग इमानदारी से शामिल होते हैं तो मेरा निवेदन है कि आप लोग कोई भी अपने व्यक्तिगत जीवन में ऐसा काम ना करें, जिससे अमेरिकन पूजी बाद मजबूत हो, अमेरिकन सामरा जबाद मजबूत हो, यूरोपियन पूजी बाद मजबूत हो, यूरोपियन सामरा जबाद मजबूत हो, तो आप को उसके वहिश्टार के लिए तैयार कराना होगा तो आप पूछेंगे वो क्या करें मेरा आप से निवेदन है कि ये लड़ाई आग से अगर शुरू मानते हैं आप तो आज से अमेरिकन कमपनियों का सामान खरीदना बन करिए यूरोपियन कमपनियों का सामान खरीदना बन करिए और आप ऐसा संकल्प करिए कि अपने जीवन में कभी भी पेपसी कोला पिएंगे नहीं कोका कोला पिएंगे नहीं थमसब पिएंगे नहीं लिमका, सिट्रा, मिरंडा, मेंगो, फ्रूटी पिएंगे नहीं, कॉलगेट जैसी कमपनियों का सामान इस्तेमाल करेंगे नहीं, हिंदुस्तान, लीवर, प्रॉक्टर अंगेंबल जैसी कमपनियों का सामान खरी देंगे नहीं, इन सारी विदेशी कमपनियों का अगर हम वहि वहिशकार कराया और हिंदुस्तान की जनता इस वहिशकार के आंदोलन में शामिल हुई तो कल जब अमेरिकन बीमा कमपनिया भारत में आएंगी तो उन अमेरिकन बीमा कमपनियों का वहिशकार कराने के लिए हमें पूरी ताकत के साथ जनता के पास जाने का अधिकार होगा ए आपने ये लड़ाई अगर शुरू की है तो इसको जारी रखिए किसी भी कदम पर इस लड़ाई को कमजोर मत होने दीजिए जितना बन सके आप अपनी ताकत और च्छमता से इसको लड़िए दूसरे लोगों की ताकत और च्छमता आपके साथ इस लड़ाई में शामिल हो उसके लिए मैं पूरी कोशिश करूँगा और हमारे अंदोलन की तरफ से आप या आपके अंदोलन की तरफ से हम हम सब एक ही परिवार के लोग हैं हम सब एक ही समाज के लोग हैं एक ही तरह से इस राश्टर को बचाने की कोशिश में लगे हुए लोग है तो हम सब एक परिवार के लोग मिलकर एक साथ आगे बढ़ेंगे तो जरूर कदम हमारे सफलता की तरफ बढ़ेंगे हम लड़ेंगे और इस लड़ाई को जीतेंगे इस संकल के साथ आपका बहुत आभार बहुत धन्यवार हम सब हम सब हम सब कमगार एक ता